कोरोना इस समय हमारे देश में कहर बरपा रहा है 90% से उपर रोगी इस समय होम केर पर है होम केर पर लोगों में एक बहुत बड़ी उच्छुकता और घबरहट है लंग इंवाल्मेंट की कहीं मेरा लंग ना इंवाल्व हो जाए मुझे कैसे पता लगेगा उसको रोकने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ उसको जानने के लिए मैं का कर सकता हूँ कैसे पता लगेगा और इसके लिए लोग तरह तरह की चीज़ें बलड टेस्स करवा रहे हैं कोई CT स्कैन करवा रहा है इधर से उधर भाग रहे हैं और इस process में वो संत्रमन को और फैला रहे हैं, खुद को परिशान कर रहे हैं, प्रमली को परिशान कर रहे हैं और एक अफरा तफ्री का माहौल है, ये सब avoidable है, मैं इस वीडियो में अपने साथियों की मदद से आपको कुछ बहुत ही basic सी exercises बताऊंगा, chest की exercises, जो आपको जो शुरू के पीरियड में जैसा कि बताओं कि कोविट के दो पार्ट्स हैं जो पहले पांच से ताथ दिन होते हैं इसमें प्राहे बुखार और बाकी सारे सिंटम्स होते हैं और हो सकता है इस पीरियड में लंग इंवॉल्मेंट लेकिन बहुत रेर है mostly जो लंग हफता है जिसमें आप rest में हैं, isolation में हैं, घर में हैं और खाली हैं इस बीच में आप ये चंद बहुत ही simple basic सी exercise अकेले या जो involved family members हैं आपके उनके साथ कर सकते हैं जिससे आपकी lung capacity बढ़ेगी ये आपके oxygen की requirement होने के chances को कम करेगा आपको lung अगर involvement होगा तो उसके बारे में पहले से warn करेगा और आपको जबर्दस्ति के test करने से रोकेगा तो इसमें हम लंबा सांस खीच के रोकते हैं जैसा कि मैं आपको दिखाऊंगा इसको हम कहते हैं deep breathing and breath holding exercise ये जो breath holding आप कितनी देर रोक पाते हैं उसको हम breath holding time कहते हैं जब आप पहली बार रोकेंगे तो वो हो सकता है आप 8 seconds, 7 seconds, 10 seconds रोक पाएं मेरी आप से ये निवेदन है कि आप लोग group activity करके इसको रोज 2-3 seconds से बढ़ाएं मालीजे पहली बार आपने किया 8 seconds है आपने का अच्छा मैं आज शाम को सोऊंगा तब जब मैं इसको 11 seconds कर लूँगा अगले दिन आपने उसमें 3 seconds और किय करते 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 आप कोशिश करके इसको 20-25 seconds से उपर ले जा सकते हैं मैं आपको बता दूँ कि जिस भी रोगी ने अपना breath holding time 25 seconds से उपर कर लिया वो बहुत ही safe zone में है दूसरा रोज अगर आपका breath holding time थोड़ा थोड़ा बढ़ता जा रहा है तो यह आपके लंग से एक बढ बढ़ेगा नहीं बढ़के बढ़के फिर घटने लगेगा तो यह हमें लंग की capacity बढ़ाने में मदद करता है एक अगर कहीं भी कोई गड़बढ होगी तो जो आपका breath holding time बढ़ रहा होगा वो बढ़ने की जगे कम होने लगेगा तो यह हमें warning सूचना देता है दो और मैं यह भी मानता हूँ कि यह आप अगर करते रहेंगे तो आप लंग को इतना सुद्रण कर लेंगे कि अगर वहाँ थोड़ा बहुत involvement होगा तो उससे आपके oxygenation पे बिल्कुल फर्क नहीं पड़ेगा तो यह आपको हजार तरह से आपको help करता है एक और test है जिसको हम कहते है 6 minute walk test उसमें हम पहले oxygen pulse oximeter लगाते हैं अपना oxygen देखते हैं और फिर 6 minute तक हम walk करते हैं और उसके बाद फिर oxygen देखते हैं तो rest पे हो सकता है हमारा oxygen normal हो लेकिन जब हम walk करते हैं तो उसके बाद में हमारा oxygen गिर सकता है तो यह भी एक बहुत early sign है जो lung involvement oxygen fall के रूप में manifest करने से हमको बता देता है कि हमारे lung involved होने वाला है यानि कि आपने 6 minute walk test किया आपका walk करने से पहले walk करने के बाद दोनों saturation 95 से उपर है normal है अगर lung involvement शुरू हुआ तो आपका पहला sign होगा कि आपका exercise के बाद वाला जो value है वो 3-4% fall कर जाएगी तो यह आपको एक पहली warning मिलेगी कि अंदर कुछ हो रहा है तो अगर आप group में घर में breath holding practice करें अपना breath holding time 25 से उपर पहुचाएं और उसको रोज धीरे धीरे बढ़ाते रहें और उसको monitor करते रहें और उसको बढ़िया रखें और दूसरा 6 minute walk test में आपका fall नहीं होता तो यह दो चीजें आपको indicate करती हैं कि अ आपका post exercise value कम होने लगेगी तो मैं आपको अब यह चीजें करके अपने group के साथ दिखाऊंगा और आप सबसे निवेदन करूंगा कि घर में इसको करें और CT scan की तरफ मात भागें जब oxygen कम होता है excessive खांसी होती है या chest में कोई severe pain वगारा होता है या post exercise आपका oxygen fall करता है इनी चार situations में आपको CT scan कराना है otherwise आप इन दो tests को इन दो methods को use करें और अपने को घर में सुरक्षित रखें और Corona से जल्दी से जल्दी recover करें तो आए अब हम यह exercise करके देखते हैं अगर आप अकेले हैं तो यह आपको swim करना है तो मैं एक solo यह activity करके दिखाऊंगा और कई लोग ह तो इसको group में कर सकते हैं उसके बाद में अपने team members के साथ आपको group activity भी दिखाऊंगा तो मान लीजे मैं अकेला हूँ या आप अकेले हैं तो आपने बैठे कंदे बिल्कुल सीधे होने चाहिए chest सीधी होनी चाहिए हाथ अपने thighs पर रख लीजे और मूँ से सांस लेंगे क कई लोगों को नाक में कभी-कभी obstruction वगरा होता है तो मूँ से बड़ा smoothly सांस जाती है अब देखे मैंने सांस निकाल दी मूँ खोला तो मैंने मुख खोलके घ्री सांस खीची थी खीची यह और पूरी खीचती चला गया था और खीच करके उसको रोक लिया था मैंने जल्दी छोड़ दिया मैं तो 55 तक रोक सकता हूँ जल्दी छोड़ा मैंने लेकिन आप उसको जितना रोक सकते हैं उसको रोकिए तो गहरा सांस खीचना और उसको रोकना ये जरूरी है अब मैं अपने जो मेरे कॉलीक्स हैं डॉक्टर हर्ष और सिस्टर नेहा और सिस्टर प्रेइना उनके साथ आपको यह ग्रूप एक्टिविटी करके दिखाता हूं तो आप लोग दोलके शार खीचे खीचेंगे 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 खीचते जाएंगे कर चली और घ्रण को फ्रud पार्ट है उसमें भी हवा जा रही है ये हवा से लंग्स फैल रहे हैं लंग्स हेल्दी हो रहे हैं ऑक्सीजन आपके बॉड़ी में पहुंच रही है और आप बिल्कुल ठीक हो रहे हैं अपने को ठीक होता हुआ महसूस करिए ठीक होता हुआ महसूस करिए और जितनी देर open up करके total lung available for oxygen exchange आपका बढ़ारा है रोग के रखिए रोग के रखिए बिलकुल रोग के रखिए जो लोग आप परिवार में देखें कोई जल्दी रख छोड़ पाएगा कोई देर तक रोग पाएगा तो जो सबसे ज़्यादा देर तक रोग पाता है वो दूसरों को encourage करेगा अरे भाईया अरे भावी चलो देखो मेरे साथ करो में और बढ़ाओ एक दूसरे को encourage करके इस breath holding time को बढ़ाने की कोशिश करिए यह एक अच्छी group activity है यह आपके lungs को healthy कर रही है यह आपको और अच्छा बढ़ नहीं तो देखिए प्रिणा ने शायद 2-3 second पहले रोग दिय दूसरे को आप encourage करेंगे तो आप एक दूसरे का breath holding time और ज़्यादा बढ़ाते रहेंगे आप रिलाइस करेंगे कि यह एक really good breath holding, breath deep breath taking और breath holding के बार हाप एकदम exhaust से हो जाएंगे, ठक से जाएंगे, तो मैं इसको नहीं कमँगा कि इसको बार-बार करिए, एक बार आपने really deep breath लेके खूब देर तक रोक लिया, तो वो wonderful है, आपके lungs को उसने peripheral parts को open up कर दिया, घंटे में एक बार और हो सके तो दो बार ये करिए, लेकिन हर subsequent घंटे में पिछले घंटे के मुकाबले एक आज second बढ़ाईए, बढ़ाईए, दीरे दीरे बढ़ाईए और किसी तरह से कोश से के बाहर ले जाएए, वो हमारा green zone है, जिसका 20-25 से उपर breath holding time है, उसके lungs को perfect है, अब हम आपको six minute walk टेस्ट करके दिखाते हैं, सिस्टर नेहा आपको ये demonstrate करेंगी, इन्होंने pulse oximeter लगाया हुआ है, देखिए ये इसमें reading इनकी अभी saturation 97 दिखा रहा है, अब हम इस probe को नि आपको एक normal speed पे 6 minutes तक लगता बॉप करना है, बॉप करना शुरू करिए, थोड़ा तेज चलें, चलते रहें, continuous रूपना नहीं है, 6 minutes तक continuous बॉप करना है, अब हम इस वीडियो को यही रूप रहे हैं, ये इस बॉप करती रहेंगे, हम 6 minutes पूरा होने पे फिर आपको दिख देखेंगे, इन्होंने 6 minutes का पूरा walk complete कर लिया है, अब हम इसको on करके फिर से लगाते हैं, और देखते हैं कि अब इनका saturation क्या है, इधर दिखाएगा, देखेंगे, इनकी सास पूल रही है, आप देखेंगे, इनकी सास पूल रही है, क्योंकि इन्होंने काफी तेज walking की है लेकिन अभी हम saturation देखते हैं कितना है, 98, तो actually 97 से start हुए थे और walk करने पे इनका 98 हो गया, तो कोई fall saturation में नहीं हुआ, अगर आपका lung involvement शुरू होगा, तो 3-4% का fall शुरू होता है, वो पहला warning signal होता है, कि आपके lung का involvement हो रहा है, तो अगर आपके walking करने पे कोई भी fall saturation में न नहीं है, इसका मतलब आपके lungs बिल्कुल ठीक है, तो हमने इस वीडियो में deep breathing करके अपना breath holding time धीरे धीरे बढ़ाना, और six minute walk टेस्ट करके अपने lungs की condition को चेक करते रहना, इन दोनों चीजों को आपको अच्छी तरह से दिखा दिया है, एक सलाज जरू देना चाहूँगा कि अगर आपका पहले 5-6-7-8 दिन में breath holding time धीरे धीरे बढ़ रहा है और 7-8 दिन या उससे पहले या उसके बाद में अचानक वो कम हो जाता होने लगता है, या six minute walk टेस्ट पे आपका saturation 3-4% या उससे ज्यादा गिरने लगता है, तो ये दोनों की early warning signs हैं कि आपके lungs में कु प्रंथ आपको अपने doctor को contact करना चाहिए, in the meantime जब तक आप doctor को contact करें, इस बीच में अपने saturation को बढ़ाने के लिए इस stage पे आप self proning का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसको हमने पहले ही एक video में दर्शाया हुआ है और उस video का link इस video के end में हमने दिया भी हुआ है